हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, cbse class 10th और 12th की एग्जामिनेशंस अब शुरू हो चुकी है। अब एग्जामिनेशंस के बीच में ही cbse की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट की गई है जो कि हमारे क्वेश्चन पेपर के ऑब्जर्वेशन से रिलेटेड है। अब ऑब्जर्वेशन से कहने का क्या मतलब हो गया, जैसे कि मान के चलो आपको इंग्लिश का पेपर मिला और इंग्लिश में आपको कुछ क्वेश्चंस में गलती देखने को मिले, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आप टीचर से पूछेंगे, जो भी आपके एग्ज़ाम ले रहे होंगे, जो इन्विजिलेटर होंगे, आप उन्हीं से ना पूछोगे और ये बोलोगे कि सर हमारी ये क्वेश्चन गलती है, तो वो आपको क्या करेंगे, बस आश्वासन देंगे कि ठीक है हम आगे देखते हैं इस पर क्या करना है। तो इसी से रिलेटेड यहाँ पे एक बड़ी अपडेट दी गई है, क्योंकि देखो जिससे आप पूछ रहे हो ना तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर आपका क्वेश्चन गलती भी है तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं। वो क्या करेंगे, जो क्वेश्चन आपका गलती है तो उसका जो भी डेटा वगैरह है वो cbse को देंगे और बताएंगे कि इस क्वेश्चन में ये गलती है। तो इस पर क्या होता है कि बहुत सारे जो स्कूल्स या सेंटर्स होते हैं तो वो लापरवाही करते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि एक तरह का आलस कर दिखाते हैं। अब आलस क्या दिखाते हैं, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। जैसे जो स्कूल्स हैं, जैसे मान के चलो आप एग्जामिनेशन देने के लिए किसी स्कूल में गए हुए हो, आप एग्ज़ाम दे रहे हो, आपको क्वेश्चन में गलती मिला। अब आपको क्वेश्चन में जो गलती मिला है, अब वो वाली जो क्वेश्चन है आप टीचर को बोले जो आपके एग्ज़ाम ले रहे हो, तो टीचर आपको बोलेंगे ठीक है हम देखते हैं। अब वो जो टीचर हैं वो उस क्वेश्चन को किसी ईमेल आईडी में भेज दिए कहीं दूसरे जगह। cbse का देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे ईमेल आईडीज़ हैं, तो cbse किसी गलत ईमेल आईडी में भेज दिया हो, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि schools are sending observation to various email IDs not meant for the purpose. मतलब किसी भी आप ईमेल आईडी में भेज दो तो ऐसा मतलब होना नहीं चाहिए, ठीक है, वो किसी पर्पस का वो रहेगा ही नहीं। आगे फिर यहाँ पे दिया गया कि observations are sent several after several days. अब कहने का क्या मतलब है, जैसे आज एग्जामिनेशन है, आप 5 दिन के बाद उस क्वेश्चन पेपर को, उस क्वेश्चन को भेजे। जैसे स्टूडेंट ने आज कहा कि ये क्वेश्चन गलती है, ठीक है, इसमें मुझे कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, और टीचर ने स्टूडेंट ने टीचर को कहा, अब जो टीचर है अपने जो भी स्कूल के अथॉरिटीज़ हैं उनसे बात करी और वो जो क्वेश्चन है वो आप 10 दिन के 5 दिन के बाद भेज रहे हो, ठीक है। तो ये दूसरी गलती जो है एक एक तरह का कह सकते हैं कि आलस दिखाती है स्कूल्स वाले। इसके बाद थर्ड क्या दिया गया है कि जो क्वेश्चन भेजते हैं, जैसे स्टूडेंट्स की तरफ से कोई क्वेश्चन पूछा गया, बोला गया कि ये क्वेश्चन गलती है, बट जो टीचर होता है ना स्टूडेंट से ऐसा क्लियरली कभी आपसे बोल नहीं बोलेगा कि क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है, ठीक है, वो आपसे नहीं पूछने जाएगा, वो बस आपको बोलेगा क्वेश्चन चाहे सही हो या फिर गलत हो, जो आ रहा है वही बनाओ, ठीक है।
तो यहाँ पे वही चीज़, एक चीज़ दिया गया है कि ऑब्जर्वेशन के दौरान जो भी क्वेश्चंस में गलतियाँ पाई जाती हैं तो जो वो स्कूल वाले भेजते हैं तो वो एक गलत तरीके से भेजते हैं या फिर वो क्लियर नहीं होती है। तो क्लियर नहीं होती है तो cbse को पता नहीं चल पाता है कि ये क्वेश्चन गलत भी है या फिर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीन चीज़ जो है जो है स्कूल वाले गलती करते हैं। देखो यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि कभी भी अगर क्वेश्चन पेपर में गलती निकलता है तो आप जो भी सेंटर में एग्जामिनेशन देने के लिए जा रहे हो तो आप टीचर को ज़रूर बोलना, ठीक है, क्योंकि उस क्वेश्चन को देखा जाता है कि सच में इस क्वेश्चन को में कोई गलती है या फिर नहीं है। और अगर उस क्वेश्चन में गलती पाया जाता है तो इसमें आपको उस क्वेश्चन के लिए फुल मार्क्स मिलते हैं, चाहे आपने उस क्वेश्चन को गलत बनाया हो, सही बनाया हो या फिर नहीं बनाया हो। क्वेश्चन गलती पूछा गया है, cbse आपको ग्रेस मार्क देती है, फुल मार्क्स आपको उस क्वेश्चन में देती है, ठीक है। तो क्वेश्चन गलती मिलता है तुरंत आपको टीचर से बात करनी है, ठीक है, ध्यान रखना। अब देखो यहाँ पे अब cbse की तरफ से क्या बताई गई है कि अगर इस तरह का कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो cbse मतलब आपको करना क्या, मतलब स्कूल वालों को करना क्या है, स्टूडेंट्स को नहीं। तो सबसे पहले जो भी क्वेश्चन में गलती मिलता है तो उसको cbse का एक वेबसाइट है OECMS, तो इस पर जाके जो भी क्वेश्चंस में त्रुटियां पाई जाती हैं, ठीक है, तो इसको वहाँ पे जाके बताना है, ठीक है। और जो भी इश्यू है उसको क्लैरिफाई करना है और जो भी डिटेल्स वगैरह है आपको इस वाले जो भी यहाँ पे आपको दिख रहा है एक ईमेल आईडी, इस ईमेल आईडी में जाके आपको भेजना है, ठीक है। मतलब स्कूल वाले भेजेंगे या फिर आप भी चाहोगे तो इसमें आप भेज सकते हो। अगर कोई क्वेश्चन में अगर आपको गलती दिखाई देता है तो इस ईमेल आईडी में उस क्वेश्चन के बारे में क्लैरिटी के साथ आप उसको भेज सकते हो cbse को, ठीक है। और साथ ही थर्ड में दिया गया है, जैसे कि अभी हमने कहा ना कि जो भी एग्जामिनेशन जिस दिन होती है तो उसके चार पाँच दिन के बाद स्कूल वाले क्या कर, क्या करते हैं, ये क्वेश्चंस को भेजते हैं। तो ऐसा नहीं कि तीन चार दिन के बाद आपको भेजना है, आप जो भी क्वेश्चन में गलतियां पाई जाती है जिस दिन एग्जामिनेशन हो रही है तो उसी दिन भेजो, ठीक है, चार पाँच दिन के बाद आपको नहीं भेजना है, ठीक है। और एक यहाँ पे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या दिया गया है कि अगर ऑब्जर्वेशन मतलब जो भी क्वेश्चन में त्रुटियां पाई गई, जो गलती पाई गई, अगर वो क्लियर नहीं है या फिर रिसीव्ड में मिल, मतलब टाइम पे रिसीव्ड नहीं मिलता है उसको सही समय पे, जिस दिन एग्जामिनेशन हुई उस दिन अगर नहीं मिलता है, दो चार दिन के बाद मिलता है, अगर फिर आप कंप्लेन करते हो, इंस्ट्रक्शंस कर लेते मतलब कुछ भी इंस्ट्रक्शंस वगैरह देते हो, तो इस पर कोई कार्रवाई फिर नहीं की जाएगी। तो जिस दिन एग्जामिनेशन हुआ उसी दिन आपको जो भी क्वेश्चन पेपर में गलती पाई जाती है आपको उसी दिन भेजना रहता है। तो ये cbse की तरफ से देखो यहाँ पे जो भी cbse की तरफ से अनाउंसमेंट की गई थी क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड, हमने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। I hope कि सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और हाँ, अगर कुछ भी पूछना होगा तो कमेंट ज़रूर करना। Thank you, bye bye.